नमस्कार, एन यूनिवर्स डबल टू में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP के बारे में, और यह सिंगल स्टेज CENTRIFUGAL PUMP से अलग होता है क्योंकि जब CENTRIFUGAL PUMP दो या दो से ज़्यादा इम्पेलर से बना हो उसे ही MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP कहते हैं। CENTRIFUGAL PUMP का प्रयोग रोटेटिंग इम्पेलर के द्वारा फ्लूइड में काइनेटिक एनर्जी को ऐड करने के लिए किया जाता है और MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP में इम्पेलर सेम शाफ्ट पर माउंट हो सकते हैं और अलग-अलग शाफ्ट पर भी माउंटेड हो सकते हैं। MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP बनाने के पीछे का जो कारण है वह काफ़ी साधारण ही है, क्योंकि जब इंडस्ट्रीज़ में या फिर फ्लूइड ट्रीटमेंट फैसिलिटीज़ में जब लंबी दूरी पर हाई प्रेशर फ्लूइड को सप्लाई करना पड़ा तो उस कंडीशन में सिंगल स्टेज CENTRIFUGAL PUMP से पहुंचाना संभव नहीं था। और जब हमें आउटलेट पर ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत हो और डिस्चार्ज को कांस्टेंट रखना हो तो उस स्थिति में इम्पेलर को सीरीज में जोड़ा जाता है। लेकिन अगर आउटपुट, आउटपुट पर ज़्यादा डिस्चार्ज चाहिए और हेड को कांस्टेंट रखना पड़ता है और उस स्थिति में इम्पेलर PARALLEL जुड़े होते हैं एक दूसरे के साथ। और अगर हम बात करें MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP का जो सिंपल सा उदाहरण है वह है बॉयलर फीड वाटर पंप। जब लगभग 350 मेगावाट की यूनिट है तो उसके लिए दो फीड पंप को PARALLEL जोड़ना आवश्यक होता है और प्रत्येक feed pump MULTISTAGE CENTRIFUGAL है जिससे तकरीबन 150 लीटर प्रति सेकंड और 21 मेगापास्कल पर फ्लूइड मिलता है। अब बात करते हैं जब इम्पेलर सीरीज में जुड़े होते हैं तो इस कंडीशन में जो हेड होता है वह हमें हाई हेड की रिक्वायरमेंट होती है और डिस्चार्ज कांस्टेंट रहता है और इस स्थिति में पंप में जो इम्पेलर है वो सीरीज में जुड़े हुए हैं। और इस डायग्राम में यह two stage pump with impeller in series, अगर तीन इम्पेलर आपस में जुड़े होते सीरीज में तो इसको कहते three stage pump with impeller in series, अगर चार होते तो इसको कहते four stage pump with impeller in series. तो यहाँ पर two stage pump with impeller in series है। तो अब बात करते हैं इसमें वर्किंग किस प्रकार से होगी। यह एक शाफ्ट है और सेम शाफ्ट पर दोनों इम्पेलर माउंटेड होते हैं और सक्शन पाइप से इम्पेलर के थ्रू फ्लूइड जाता है तो यहाँ से फ्लूइड एंटर करेगा और उसके बाद इम्पेलर के पहले इम्पेलर एक के आउटलेट से बाहर जाएगा और गाइड पैसेज उसको गाइड करेगा इम्पेलर टू के लिए।
और कह सकते हैं कि जो इम्पेलर एक का आउटपुट होगा वह इम्पेलर दो का इनपुट होगा और इम्पेलर दो के आउटपुट से वह डिलीवरी पाइप में चला जाएगा। और यहाँ जैसे outlet pipe of first impeller is connected to the inlet pipe of second impeller. और जो हमें इम्पेलर टू के आउटलेट पर फ्लूइड प्रेशर मिलता है वह इम्पेलर एक के आउटलेट पे मिलने वाले प्रेशर से काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर हमें ज़्यादा फ्लूइड प्रेशर चाहिए फिर हम और इम्पेलर को इसमें ऐड कर सकते हैं सीरीज़ में। अब बात करते हैं MULTISTAGE PUMP इम्पेलर जब सीरीज में जुड़े होते हैं उसके कुछ फ़ायदे भी हैं अगर उसकी तुलना सिंगल स्टेज पंप से करें। सबसे पहले इसमें फ्रिक्शन कम होने की वजह से लॉस कम होता है और स्ट्रेसेस की डेवलपमेंट भी कम होती है, स्लीप लीकेज वह भी कम होती है और उतनी ही स्टेज का चयन करते हैं जितना pump speed driver motor speed को सूट कर सके। और इस तरह के अरेंजमेंट में जो इम्पेलर हैं वो प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं जिससे थ्रस्ट भी एलिमिनेट हो जाता है। और प्रत्येक इम्पेलर कम स्पेसिफिक स्पीड होने की वजह से ज़्यादा सक्शन लिफ्ट मिलना यहाँ पर संभव है। तो दोस्तों आज हमने बात की MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP जब इम्पेलर सीरीज़ में कनेक्टेड होते हैं। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जब MULTISTAGE CENTRIFUGAL PUMP parallel में कनेक्टेड होंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और एन यूनिवर्स डबल टू को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।